नमस्कार साथियों, आशा है आप सभी लोग अच्छे से होंगे। हमने इस वीडियो में पुस्तक से प्राप्त जीवन के ज्ञान को बहुत ही आसान भाषा में और कम शब्दों में समाहित किया है। वीडियो को इस तरह बनाया गया है कि पुस्तक से प्राप्त जीवन के ज्ञान को पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि जो आनंद और ज्ञान पढ़ने से आता है वो और किसी तरीके से नहीं आता। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। वर्तमान की शिक्षा व्यवस्था में पैसे कमाने के बारे में कुछ भी नहीं सिखाया जाता है, जबकि पैसा हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। स्कूल हो या घर, पैसे के मैनेजमेंट के बारे में सिखाया जाना चाहिए। लेखक राबर्ट टी कीवास्की ने अपनी पुस्तक rich dad poor dad, rich dad poor dad में पैसे के मैनेजमेंट के बारे में बताया है। यह पुस्तक बेस्ट सेलर बुक है। आखिर हम किस लिए पढ़ते हैं? नौकरी करने के लिए। नौकरी में ज्यादा मेहनत करो, ज्यादा कमाओ, ज्यादा कमाओ, ज्यादा खर्च करो, फिर ज्यादा मेहनत करो, ज्यादा कमाओ और खर्च करो, इसी तरह की रेट रेस में फंसे रहो। आज वक्त बदल चुका है, सिर्फ अच्छी पढ़ाई और अच्छे ग्रेड से पैसे नहीं कमाए जा सकते हैं। पुस्तक में लेखक ने अपने दो पिता रिच डैड और पुअर डैड से प्राप्त ज्ञान को लिखा है। पुस्तक में रिच डैड उसके दोस्त के पिता है, जबकि पुअर डैड स्वयं उसके पिता है। रिच डैड कम पढ़े लिखे हैं, अपना बिजनेस करते हैं और अमीर है, जबकि पुअर डैड ज्यादा पढ़े लिखे हैं, नौकरी करते हैं और पैसे की तंगी को लेकर परेशान रहते हैं। लेखक के एक पिता अमीर और दूसरी पिता गरीब सिर्फ सोच और नजरिए की वजह से थे। गरीब पिता कहते थे कि मैं भी कोई सामान कैसे खरीद सकता हूं, जबकि अमीर पिता यह कहते थे कि मैं इस सामान को क्यों नहीं खरीद सकता हूं। देखा आपने, अंतर सिर्फ सोच और नजरिए का है। रॉबर्ट अपने दोनों पिता को बराबर प्यार और सम्मान देते हैं, लेकिन सिर्फ नजरिए की वजह से उन्होंने रिच डैड से प्राप्त ज्ञान को अपने जीवन में समाहित किया। लेखक के अमीर पिता ने लेखक को छह लेसन सिखाया है। उन छह लेसन को लेखक ने इस पुस्तक के माध्यम से हमारे समक्ष प्रस्तुत किया है। एक, अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते, बल्कि उनका पैसा उनके लिए काम करता है। दो, पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए। तीन, काम पर ध्यान दो और अपने काम से काम रखो। चार, टैक्स क्या है इसे समझो और ये जानो कॉर्पोरेशन की ताकत से टैक्स को कैसे कम कर सकते हैं। पांच, अमीर लोग पैसे को जन्म देते हैं। छह, पैसे कमाने के लिए काम ना करें, सीखने के लिए काम करें। अमीरी पैसे से नहीं, सोच से आती है। आदमी को सोच से अमीर होना चाहिए। अमीर आदमी पैसे को कहां खर्च करना है यह जानते हैं। अमीरी यह नहीं है आप कितना कमा पाते हैं, बल्कि इस बात पर है कि आप कितना बचा पाते हैं।
अक्सर लोग खुद को छोड़कर बाकी सब के लिए काम करते हैं, वह गवर्नमेंट को टैक्स देकर गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं, बैंक को लोन चुकाकर बैंक के लिए काम करते हैं, मैकेनिक के लिए काम करते हैं जो आपकी कार को रिपेयर करता है, लेकिन खुद के लिए काम नहीं करते, खुद के लिए पैसे नहीं बचाते हैं। गरीब आदमी जब पैसा कमाता है तो सबसे पहले विलासिता की चीजें जैसे कार, टीवी, महंगे मोबाइल आदि पर खर्च करता है। कई बार तो दूसरों को दिखाने के लिए कर्ज लेकर विलासिता की चीजों को खरीद लेता है, जबकि अमीर आदमी पहले जरूरत, उसके बाद फिर संपत्ति और फिर पैसे बचे तो विलासिता पर खर्च करता है। अमीर लोग खर्च पर नियंत्रण रखते हैं, संपत्तियां जमा करते हैं और दायित्व से दूर रहते हैं। संपत्ति में एक बार पैसे खर्च करने होते हैं, उसके बाद संपत्ति अमीरों को कमा कर देती है, जबकि दायित्व में हमें बार बार पैसे खर्च करने होते हैं। जब संपत्ति खरीदे तो अपनी पसंद की चीजों पर पैसा लगाएं, क्योंकि जहां पर आपकी रुचि होगी वहां आप बेहतर ध्यान दे पाएंगे। लेखक ने घर खरीदने को गलत माना है। लेखक के अनुसार अगर आप कमाई के प्रारंभ में घर खरीदते हैं तो आप अपना मोटा पैसा घर में फंसा देते हैं, उसकी जगह हमें म्यूचुअल फंड और शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। पैसे को खोने का डर सबको लगा रहता है और यह डर जायज भी है, लेकिन आपको डर पर जीत प्राप्त करनी होगी। जैसे आपको बाइक चलाने से डर लगता है, लेकिन आप बाइक से गिरने के बारे में न सोचकर बाइक चलाने के लाभ के बारे में सोचते हैं, इसीलिए अंत में आप बाइक चलाना सीख जाते हैं। इसी तरह इन्वेस्टमेंट को भी एक खेल की तरह ले और हमेशा निवेश से आय प्राप्त करने की सोचिए। इस तरह आप पैसे खोने का डर खत्म हो जाएगा। कहा जाता है कि सफल होने के लिए मेहनत करना बहुत जरूरी है। मेहनत तो मजदूर भी करता है, सफलता पाने के लिए सही दिशा में सही प्लान के साथ मेहनत करना बहुत जरूरी है। हमने जैसा गोल बनाया है तैयारी भी हमें वैसे ही करनी पड़ेगी। मौके को अवसर बनाने के तरीके। एक, किस तरह से मौके को खोजे जो दूसरों को दिखाई ना दे। हमेशा उन मौकों को तलाश करें जिससे आप पैसा कमा सके। आपको वह नजर रखनी होगी जो मौके को देख सके जो अन्य लोग नहीं देख पाते हैं। दो, किस तरह से पैसा इकट्ठा किया जाए। पैसा इकट्ठा करना एक कला है। आप अपनी थोड़ी थोड़ी बचत को जोड़ते जाएं ताकि पैसा आपकी जरूरत पर काम आए। तीन, किस तरह से स्मार्ट लोगों की एक टीम बनाई जाए। हमेशा अपने से स्मार्ट लोगों की एक टीम बनाइए जो आपके मौके पर आपके काम आ सके। अगर जिंदगी कोई सबक सिखाए तो सीख लेना चाहिए, नहीं तो जिंदगी धक्के मार मार कर सबक सिखाएगी। इंसान को कभी सीखना बंद नहीं करना चाहिए, हमेशा जहां से मौका मिले वहां से सीखते रहना चाहिए। दूसरे को बदलने से बेहतर है खुद को बदलना। फाइनेंशियल लिटरेसी इन चार विषयों का मिक्स है। एक, अकाउंटिंग। दो, इन्वेस्टमेंट। तीन, बाजार की समझ। चार, कानून और टैक्स। पहले टैक्स अमीरों से लेकर गरीबों पर खर्च किया जाता था। अमीरों ने इससे टैक्स से बचने के लिए कॉरपोरेशन बनाए और टैक्स का बोझ गरीबों पर ट्रांसफर कर दिया।
ना पैसे से दूर रहें, ना पैसे के पीछे भागे। पैसे से जुड़े किसी मुद्दे पर दिल से नहीं, दिमाग से सोचें। कम समय में फैसला लेना सीखो, लेकिन जल्दबाजी में फैसला ना ले। अंत में यह पुस्तक पर्सनल फाइनेंस की एक बेहतरीन पुस्तक है, जो आपको अपने जीवन में सफल कर सकती है।